देश में Corona Virus को लेकर कोहराम मचा हुआ है, लेकिन इस दहशत के बीच कई सारे ऐसे वायरल मैसेज भी सोशल मीडिया पर घूम रहे हैं जो कोरोना की इस दहशत में कई चीजों का इजाफा कर रहे हैं। आज हम आपको बताएंगे कि कोरोना से बचने के लिए आपको क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए और कौन से दावे सच है और कौन से दावे झूठे। मेरे साथ बातचीत करने के लिए है डॉक्टर के के पांडे जी। सर, हम देख रहे हैं कि दहशत तो है और दहशत होना लाजमी भी है लोगों में, इतनी बड़ी बीमारी है जिसने दुनिया के सत्तर से ज़्यादा देशों को अपनी चपेट में ले लिया है। लेकिन सबसे पहले ये जानेंगे आपको आपसे कि ये Corona Virus है क्या, क्योंकि अभी भी बहुत सारे लोगों को पता नहीं है, बहुत सारे मैसेजेस हैं, बहुत सारी सूचनाएं हैं, उसमें से सच क्या है?
देखिए, Corona Virus जो है 1970 में डिटेक्ट किया गया था। 1970 के बाद से 2002 में इसका एक बहुत सीरियस फॉर्म आया था जिसको सार्स बोलते थे। ये आज जो Corona Virus का वेरिएंट आया है उससे ज़्यादा सीरियस था, उससे ज़्यादा लोग इससे मरते थे और बहुत ही खतरनाक था। ये जो वायरस का एक नया वेरिएंट है, वेरिएंट का मतलब था जेनेटिक, उसमें कुछ चेंजेज आ गए हैं और ये नया वायरस आएगा जिसको बोलते हैं Corona Virus डिजीज वायरस है। वो जब खांसता है या छींकता है तो उसके मुंह से छोटे-छोटे ड्रॉपलेट्स, ड्रॉप की छोटी सी बूंदें वो निकलती हैं, जो अगर कोई आदमी पास है उसके तो उसमें से उसकी आंख पे, मुंह पे, नाक पे जाके लग सकती है, वहां से वो कीटाणु अंदर जाता है। तो प्रैक्टिकली इसको बोलते हैं हम लोग डॉक्टरी लैंग्वेज में कि ड्रॉपलेट से इन्फेक्शन होता है। नंबर टू, अगर उस आदमी ने छींका अपना और उसने हाथ अपना यूं कर लिया और उसी हाथ को जहां रख रहा है, किसी से हाथ मिला रहा है, कुछ भी कर रहा है, तो दूसरे को वैसे भी इन्फेक्ट कर रहा है। तो इसमें जो सावधानी बरतने की बात है कि अगर आप तीन फीट से ज्यादा के डिस्टेंस पे हैं, अगर किसी मरीज से जिसको है या किसी भी आदमी से, तो आपको होने के चांसेस बहुत कम हो जाते हैं, क्योंकि ये हवा में कीटाणु जो है, ये वायरस जो है या ड्रॉपलेट जो होती है काफी भारी है, वो नीचे गिर जाता है। तो कोई आदमी छींका तो मेज पे जा सकता है, जमीन पे जा सकता है, अगर उसने हाथ लगा के छींका है तो हाथ पे जा सकता है। तो आपको
मतलब चीजों चीजों से भी फैल सकता है।
चीजों से भी फैल सकता है, जहां पे जहां जहां पे वो गया है। इसीलिए आपको अपने हाथ का बचाव करना है, क्योंकि हाथ आपका कहां कहां जा रहा है वो आपको देखना है। अगर आपका हाथ मेज पे पड़ा और उस पे किसी ने छींका है या खांसा है और ड्रॉपलेट वहां पे है, तो वहां पे वो ड्रॉपलेट कई घंटे तक जीवित रह सकते हैं उसमें कीटाणु, और वहां से आपको आया, वहां से अपने अपनी आंख छू ली या नाक छू लिया या मुंह छू लिया, तो उससे वो कीटाणु आपके फेफड़े तक जाता है। आप ध्यान रखें कि कीटाणु आपके हाथ में है तो आपको कुछ नहीं होता, आंख में चला गया, मुंह में चला गया, नाक में चला गया, तो उसको एक अंदर जाने का रास्ता मिल गया जहां से वो फेफड़े में गया। इस कीटाणु के जो रिसेप्टर्स हैं जहां ये जा करके आपको बीमार कर सकता है, वो सिर्फ लंग्स में है। एक बार वो लंग्स में पहुंच गया तो एक तरह से उसने आपके शरीर की जो प्रतिरोधक क्षमता है उसकी चाबी खोल दी। अब उसके बाद आप में कितनी इम्यूनिटी है, कितनी प्रतिरोधक क्षमता है, उसके हिसाब से बीमारी का रिस्पॉन्स आपके ऊपर आएगा। इसलिए बचाव सबसे ज्यादा आवश्यक है।
अच्छा, आ, कोरोना को दुनिया के खतरनाक वायरस में से एक कहा जा रहा है, क्यों इसको हम इतना खतरनाक वायरस मान रहे हैं? क्या वास्तव में कहा जा सकता है कि है ऐसा कि ये दुनिया के खतरनाक वायरस में से एक है?
जी, उसकी वजह यह है कि जरूरी नहीं कि जिसको Corona Virus की बीमारी है वो बीमार भी हो। शुरू के दिनों में आदमी बीमार, बिना बीमार हुआ आदमी भी बीमार हो सकता है। उस दौरान किसी को भी, उसके आसपास रहने वाले किसी को भी ये नहीं पता लगेगा कि वो बीमार है, लेकिन वो बीमार है और दूसरे को इन्फेक्ट कर रहा है। इसलिए इसको मैनेज करना, इसको कंट्रोल करना अथॉरिटीज के लिए भी और किसी भी इंसान के लिए बड़ा मुश्किल हो रहा है कि कैसे करें। जो आदमी आपको बिल्कुल नॉर्मल दिख रहा है, जरूरी नहीं कि वो नॉर्मल हो, वो भी बीमार है, इसीलिए सबसे तेजी से फैल रहा है।
सबसे तेजी ते, सबसे तेजी से फैलने वाला वायरस,
अब आप इंडिया में देखिए तो दिल्ली में जो हुआ है सिर्फ एक आदमी को हुआ था, वो घूम के आए थे, उन्होंने अपने बच्चे की बर्थडे करी, उसमें वो बीमार नहीं थे और उन्होंने बीमारी फैला दी। आगरा के उनके छह रिलेटिव थे, उसे
स्वाइन, इससे पहले स्वाइन फ्लू, बर्ड फ्लू, हमने उनका नाम सुना, क्या वो इतनी तेजी से नहीं फैलते थे?
स्वाइन फ्लू जो होता है वो हवा से भी फैलता है और उसमें आदमी बीमार होगा तभी फैलाएगा, बिना बीमार आदमी स्वाइन फ्लू नहीं फैला सकता। लेकिन इसमें बिना बीमार आदमी भी इस बीमारी को फैला सकता है। किसको है किसको नहीं है आप नहीं कह सकते। इसीलिए बचाव के लिए आपको सबसे बच के रहना है।
हम्म। एक चीज़ और जानना चाहूँगा, इस कोरोना की दहशत के बीच में मास्क और सैनिटाइज़र की डिमांड बहुत बढ़ गई है।
ये जरूरी है। जी।
आप देख रहे हैं कि लोगों में होड़ मची हुई है मास्क और सैनिटाइज़र का इस्तेमाल करने के लिए। कितना कारगर है कोरोना से बचाने के लिए ये दोनों चीज़ें?
पहली चीज मास्क। मास्क जिस मरीज को है या जिसको थोड़ा डाउट है वो लगाए तो ज्यादा फायदा है, क्योंकि ये हवा से हवा में नहीं होता है। किसी भी आदमी को ये बीमारी तभी होगी अगर वो आदमी के ऊपर किसी की छींक या खांसी से जो ड्रॉपलेट निकलते हैं वो चले आए। अगर वो ड्रॉपलेट नहीं जा रहे हैं तो उस आदमी को कोई खतरा नहीं है। तो मास्क पहन के चलने से, क्योंकि हवा से बीमारी आ ही नहीं रही है,
तो कोरोना की खांसी और छींक से तो मास्क इसका मतलब बचा सकता है ना?
उससे बचा सकता है। अगर आपके पास कोई मरीज ऐसा है तो बचने वाले से ज्यादा जरूरी यह है कि जिसको भी डाउट है कि मुझे खांसी जुकाम है या कोरोना हो सकता है, वो जरूर मास्क पहुंचे पहने, क्योंकि वो दूसरे को ना बचा, दूसरे को बचा पाए। This is number one.
सब सब मास्क बचा सकते हैं या कुछ आ, खास मास्क इसमें काम करते हैं?
जिसको बीमारी है उसके लिए N95 या N99 mask ज़्यादा रिकमेंडेड है। वैसे किसी तरह के मास्क भी इफेक्टिव हो सकते हैं शुरू की स्टेज में बचाव के लिए, क्योंकि आपको सिर्फ जो छींक और खांसी है उसकी ड्रॉपलेट से बचना है, कीटाणु से नहीं बचना है, क्योंकि हर आदमी को है कि नहीं आपको नहीं पता, आप सिर्फ बचाव कर रहे हैं। लेकिन जिस आदमी को हो गया N95 भी N99 उसके लिए जरूरी है। जो आदमी जिसके घर में हो गया तो उसके घर के लोगों को जो उसकी केयर कर रहे हैं उस मरीज को, या अगर आईसीयू में एडमिट है, डॉक्टर्स जो उसकी केयर कर रहे हैं, नर्सेज केयर कर रही हैं, पैरामेडिक स्टाफ जो केयर कर रहा है, उनके लिए वो जरूरी है।
हम्म।
नॉर्मल आदमी किसी तरह का मास्क इस्तेमाल कर सकता है, वैसे मास्क की जरूरत नहीं है।
अच्छा। अच्छा, मास्क को लेकर एक और भ्रम है कि इसको किस तरीके से इस्तेमाल करें, क्या रोज नया मास्क बदले या फिर पुराने मास्क को आप वॉश कर कर इस्तेमाल कर ले, क्या किया, क्या कैसे मास्क का इस्तेमाल करें?
नहीं, दोबारा आप नहीं कर सकते, डिस्पोजेबल होना चाहिए। उसको डिस्पोज करने का भी एक तरीका होता है कि किस तरीके से आप उसको डालें ताकि दूसरा बीमार ना पड़े। ऐसी जगह करें, ऐसे जगह उसको पैक करके करें जिससे कि दूसरा हेल्थ का कर्मचारी या जो उठाने वाला है वही ना बीमार पड़ जाए। तो इसलिए मास्क को न पहनना ज्यादा बेनिफिशियल है, क्योंकि आप उसको डिस्पोज करें, आप तो बच गए और दोबारा उसको नहीं कर सकते आप, डिस्पोजेबल होता है ये, अगले दिन नहीं कर सकते। आठ घंटे कर लीजिए, आठ घंटे, आठ घंटे से ज्यादा नहीं, आठ घंटे से ज्यादा नहीं।
धोखे नहीं धोखे नहीं पहना जा सकता? अच्छा, और सैनिटाइजर किस तरीके से काम कर सकता है इसमें बचा सकता?
सैनिटाइजर का सबसे ज्यादा रोल है, लेकिन सैनिटाइजर में एक जो इंपॉर्टेंट बात आपको ध्यान रखनी है कि सैनिटाइजर में अल्कोहल कंटेंट 60% से ज्यादा होना चाहिए।
60% से अगर कम है तो सैनिटाइजर उतना इफेक्टिव आपका नहीं होने वाला है। ठीक है, सैनिटाइजर का रोल ये है कि आप कहीं भी जा रहे हैं, आपने कोई सरफेस टच किया, मेट्रो में आप जा रहे हैं, मेट्रो का दरवाज़ा टच कर दिया, लिफ्ट का दरवाज़ा टच कर दिया, कोई और चीज़ कर दी, मेज़ कुर्सी के को हाथ से छू लिया, कुछ और को छू लिया, कहीं भी जा रहे हैं, सैनिटाइजर आपने लगाया, अभी तक का जो कुछ था वो सैनिटाइजर की वजह से तुरंत कीटाणु आपके मर गए।
नहीं, सैनिटाइजर की जगह आप हैंड वॉश, साबुन इनका इस्तेमाल कर सकते हैं?
साबुन और पानी भी उतना ही इफेक्टिव है। हैंड वॉश में भी आपको देखना पड़ेगा कि कितना उसमें क्या है, है ना, मतलब पानी से रनिंग वाटर से धोना चाहिए, लेकिन हैंड वॉश का तरीका है 20 सेकंड तक आपको उंगलियां भी धोनी है, पीछे का पोर्शन भी धोना है, उंगलियों के बीच का भी पोर्शन है। 20 सेकंड तक आप साबुन या हैंड वॉश लगाएं, फिर रनिंग वाटर में इसको वॉश करते हैं, तो जो भी कीटाणु उसमें है वो खत्म हो जाते हैं।
सर, मौसम का भी कनेक्शन है कोरोना से, ऐसे दावे किए जा रहे हैं कि अगर टेम्परेचर ज़्यादा हो जाता है तो कोरोना का वायरस जो है वो अपने आप ख़त्म हो जाता है। अब हम देख रहे हैं कि दिल्ली में अचानक से मौसम बदल गया है, टेम्परेचर डाउन चला गया है, इससे क्या माना जाए कि कोरोना का खतरा बढ़ गया है इस तरीके से जो मौसम में ये तब्दीली आई है उसके बाद?
देखिए, अभी ये कहना बड़ा मुश्किल है, लेकिन ये जो पहले उम्मीद की जा रही थी कि 26 डिग्री के ऊपर जैसे ही टेम्परेचर बढ़ना शुरू करेगा Corona Virus का असर कम होता चला जाएगा, कोरोना वायरसेस ऑटोमेटिक जो है टेम्परेचर की वजह से मर जाएंगे। लेकिन ऐसा कोई प्रूफ अभी तक नहीं आएगा। वो जो भी रिसर्च ये आ रही है वो ये आ रही है कि टेम्परेचर का Corona Virus पे कोई खास असर नहीं पड़ेगा, तो उस पर हम बहुत उम्मीद नहीं कर सकते।
नहीं, कम सर्दी वाले मौसम में इसके पनपने की क्या क्या ज़्यादा उम्मीद होती है? कुछ ऐसी रिसर्च, कुछ ऐसे आकलन?
कोई भी वायरस सर्दी के मौसम में थोड़ा ज़्यादा ग्रो करता है, तो ये जो हल्का सा टेम्परेचर दिल्ली एनसीआर में कम हुआ है बारिशों की वजह से, उससे इसके बढ़ने की उम्मीद थोड़ी बढ़ गई है।
तीन छोटे बड़े टिप्स जो आप देना चाहे लोगों को कोरोना से बचाने के लिए, तीन टिप्स खास हो, अहम हो और सबसे ज़्यादा प्रभावशाली हो।
पहली चीज, आप अपनी इन उंगलियों की रक्षा करें, क्योंकि आपके शरीर में सिर्फ जाएगा इन्हीं से, तो कुछ भी टच करते हैं, कहीं भी छूते हैं, और इसको कैसे बचा सकते हैं उस पर ध्यान दें। जैसे हाथ ना मिलाएं, जहां जरूरी है वहां ना जाएं, मेट्रो में जा रहे हैं, बस में जा रहे हैं, पर्सनल व्हीकल पे जा रहे हैं, पर्सनल उसमें जा रहे हैं, अननेसेसरी टच ना करें। टच करते हैं तुरंत आप अपना सैनिटाइजर के छोटे छोटे पोर्टेबल पीसेस भी आते हैं जो जेब में भी रख सकते हैं, आप उससे वॉश करें। सैनिटाइजर 60% अल्कोहल से ज़्यादा कंटेंट होना चाहिए, नंबर वन। नंबर टू, किसी भी ऐसी मीटिंग में, किसी भी ऐसे फंक्शन में ना जाए जहां जाना आपका जरूरी नहीं है। एक तो ये हो गया। दूसरा, अपनी इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए हेल्दी खाना खाएं, पानी खूब पिएं, फल सब्जियां खाएं, एक्सरसाइज जो रोज करते हैं उतना करते रहें। तीसरी चीज जो है, इसके बारे में भ्रम न फैलाएं, जो सबसे ज्यादा जरूरी है, क्योंकि आजकल व्हाट्सएप और सोशल मीडिया पे बहुत सारे इंफॉर्मेशन आ रहे हैं। आपको बहुत घबराने की जरूरत नहीं, क्योंकि इससे मरने वालों की संख्या काफी कम है। सार्स जो होता था उसमें टेन परसेंट मॉर्टेलिटी थी, इसकी अराउंड थ्री परसेंट है, और वो भी एज रिलेटेड है। तो ऐसी कोई घबराने की बात नहीं है।
आप आपने एक आपने एक टिप्स दिया कि भीड़ भाड़ वाले इलाके में जाने से बचे, इसका मतलब आ, होली के रंग भी जो है वो कोरोना के वायरस को फैला सकते हैं।
जी, आप दूसरे के टच में आ रहे हैं, होली के रंग से अब दूसरे को भिगो रहे हैं, और वो कितना उस पर असर कर रहा है, वो आदमी भीग रहा है, उसको कोल्ड होने का भी डर है, साथ में आप टच में आ रहे हैं, तो टच के अवॉइड करिए ना। ऐसी कोई चीज क्यों कर रहे हैं जिसमें कि टच हो रहा है, तो उसको अवॉइड करिए। आप दूर से नमस्ते जो अपना पुराना सिस्टम था वही करिए, टीका भी मत लगाइए, होली फिर भी गुजर जाएगी, होली इतने साल तो मनाते ही रहे, आगे भी मनाएंगे। अवॉइड करें इसको। आप नमस्ते करके अभिवादन कर सकते हैं, वो भी होली का आपको एक तरह से शुभकामना अपनी होली पे देनी है ना, आपको खुशी जाहिर करनी है, बीमारी थोड़ी ही रही है, तो इसको अवॉइड करें इस साल, कोई ऐसी बात नहीं है।
तो बिल्कुल डॉक्टर के के पांडे के साथ की गई हमारी इस बातचीत के बाद Corona Virus को लेकर जो अफवाहों का बाजार गर्म है उस पर पूरी तरीके से फुल स्टॉप लग जाएगा। और सबसे जो खास टिप्स दिया गया है डॉक्टर की तरफ से वो ये है कि अगर आप अपने हाथों का ख्याल रख लेंगे तो आप कोरोना से खुद को बचा पाएंगे। कैमरामैन मनमोहन के साथ कुलदीप शर्मा, टोटल न्यूज, दिल्ली।